कोरोना संक्रमन से किसानों को बचाने के लिए सरकार ने समर्थन मुल्य पर खरीद केंदर रेजिस्टेशन के दुरान अंगुठा निशान की अनिवारियता को खत्म कर दिया था और OTP के जरी रेजिस्टेशन करवाने की निर्देश दिये गए थे लेकिन अब बिल बनाते समय अंगुठा अनिवारिय कर दिया है जिससे कोरोना संक्रमन का खत्रा तो बढ़ा ही है साथ ही भुजूर्ग किसानों को परेशानी का सामना भी करना पड़ रहा है जिनका अंगुठा निशान नहीं मिलने से बिल नहीं बन रहे ऐसे में किसानों की बेची गई फसल वापस हो रही है इससे परेशान किसानों ने सरकार से मांग की है कि अंगुठा निशान प्रक्रिया को खत्म कर फिर से OTP से बिल बनाने की प्रक्रिया चालू की जाए जैसा कि आपको पता है कि कोरोना भीमारी बहुत संसेटीब बिमारी है और राजस्तान में सारी फसले कट किकी है और उन फसलों को मंडियों में बेचा जा रहा है उन बेचने के दौरान यह पाया गया कि किसानों के अंगुठे जब बनाते हैं तो अंगुठे लगा हैоло प्रश्राइब नागरीक अधिकार संस्ता ये मांग करती है कि ओटीप वाला जो मोबाइल का सिस्टम है जो बैंक ओटीपी का सिस्टम अपनाता है वही बिलिंग में अपनाया जाए और इस जो बायमेट्रिक सिस्टम है इसको कुछ समय के लिए होल्ड किया जाया या कोरोना हमारी का जब तक समाधान नहीं होता है तब तक के लिए इसको हटा दिया जाए